हेलो फ्रेंज वेलकम जो टेक कमाक्षी के यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे जो कि अभी यूज नहीं किया जाता है बट बहुत सारी कंपनियों में अभी भी डिवी राइटर यूज होते हैं क्योंकि यह सेफ और सिक्योर है तो यह हमारे पास एक पोटेवर castle dvd writer है तो आज की इस वीडियो में हम connect करके देखेंगे कि इसे कैसे आप अपने laptop के साथ easily connect कर सकते हैं या अपने tv के साथ और easily कोई भी अगर आपके पाद disc है तो उसको यहाँ पर write कर सकते हैं अगर इसके features की बात करें यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप tv के साथ भी connect कर सकते हैं long lasting recording कर सकते हैं अब यह कौन-कौन से system में support करेगा आपको पता होना चाहिए window 10, 8, 7, USB 2.0 में आप इसको connect कर सकते हैं 3.0 के लिए यह capable है तो चलिए इसको open करते हैं और देखते हैं कि यह दिखने में कैसा होता है इसके साथ आपको एक cable मिलेगा जिसके थुरू आप इसको connect कर सकते हैं अपने टीवी लैप्टॉप के साथ आपको नॉर्मली जो cable का एक point है आपको यहाँ पे लगाना है डिस्क में और second point जो USB type A side होता है वो आपको अपने टीवी या लैप्टॉप में लगाना है और यह आपके साथ connect हो जाएगा उसके बाद आप जो भी write करना चाहते हैं DVD वो आप इससे write कर सकते अगर इसकी company की बात करें तो हिटाची, LG data storage, slim portable DVD writer है अगर इसकी pricing की बात करें तो आपको box पे लिखा हुआ नजर आएगा 2000 रुपे बट आपको यह DVD writer अगर purchase करना है तो link आपको description box में मिल जाएगा वहाँ पे आप जाके easily इसको purchase कर सकते हैं और कम कीमत पे आपको वहाँ पे यह available होगा इसके साथ आपको एक disk मिलेगा जिसमें इस DVD writer का software होगा जिसको आप normally install कर सकते हैं और आपको अपने PC में इस DVD writer को इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप Windows 10 यूज करते हैं तो normally वहाँ पे आपको driver यह load करने की जरुवत नहीं पड़ेगी automatically यह वहाँ पे connect होड जाएगा बट normal कोई और आप Windows यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको इस CD की जरुवत पड़ेगी अपने driver को install करने के लिए तो चलिए इसको connect करके देखते हैं कि यह काम कैसे कर रहा है जैसी आप एक point यहाँ पे connect करेंगे आप यहाँ पे देखेंगे कि यह connect हो गया है और normally आप यहाँ पे push करेंगे तो यह automatically बाहर की side आने लगेगा इटमेंस यह connect हो गया आपके laptop के साथ अब आपको simply यहाँ पे अपने DVD जो भी आपको use करनी है उसको यहाँ पे लगाना है और इसको अंदर की तरफ push कर देना है और यह आपका write करने लगेगा वहाँ पे आप easily DVD writer का use करके अपने जो भी CD या जो भी data हो आप उसको transfer कर सकते हैं अपने laptop में और अगर आप movies देखना चाहते हैं और आपके पास DVD है तो वो भी आप यहाँ पे लगाके अपने TV के साथ connect करके आप इस्तमाल कर सकते हैं तो यहाँ पे यह काफी safe होता है इसलिए अभी भी बहुत सारे office में इसका इस्तमाल किया जाता है अब disconnect की बात करें अपने laptop से इसको disconnect करना है और यह automatically आपका disconnect हो जाएगा तो यह पूरी वीडियो थी इस portable device की जो की safe है, secure है आप अपने DVD को easily इस portable device के तुरू write कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी डाटा आपके DVD में या आपके CD में available है वो आप अपने system में देख सकते हैं तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा Thank you friends